Hello everyone, I welcome all the students to Sahas Institute of Commerce studying in offline mode, online live mode या जो भी इस सेशन को बाद में एप्लीकेशन पर देखते हैं, सभी स्टूडेंट्स का स्वागत है। Account सब्जेक्ट के अंदर हमारा एक चैप्टर है जो कि हम लोग आज के सेशन में डिस्कस करने वाले हैं, जिसका की नाम है DESHI NAMA SYSTEM। अभी Account की अभी तक हम लोगों ने जो पढ़ाई की है वो डबल एंट्री सिस्टम आपने पढ़ी है। वैसे आपको इलेवेंथ स्टैंडर्ड के Account में फर्स्ट पार्ट में ही आ चुका था अकाउंटिंग सिस्टम जो थी, तो वो DESHI NAMA SYSTEM थी, double entry system and single entry system. Single entry system जिसको इनकम्प्लीट रिकॉर्ड्स भी कहते हैं। अब DESHI NAMA SYSTEM जो कि रीजनल लैंग्वेज में होती है, इसके ऊपर ये पूरा चैप्टर हमारा डिपेंडेंट है। तो ये पूरे चैप्टर को हम इसी सेशन में अच्छे से डिस्कस करने वाले हैं। इसके अंदर चीजें बहुत टफ नहीं है, जो कॉम्प्लिकेट चीज है ना वो ये है कि आप लोगों को जो टर्मिनोलॉजीज यानी कि वर्ड्स आएंगे, ये वर्ड्स रीजनल लैंग्वेज में, देसी भाषा में जो आज से बहुत सारे साल पहले इस्तेमाल होते थे वो है, जो कि नॉर्मली आपने अपनी डे टू डे लाइफ में यूज नहीं किया है, देखा नहीं है कुछ वर्ड्स को। कुछ ऐसा है कि हाँ सर हम तो ये हमारे डे टू डे लाइफ में भी इस्तेमाल करते हैं, ऐसे वर्ड्स है, तो वो तुरंत याद रह जाएंगे। कुछ वर्ड्स आपको ऐसा लगेगा कि यार सर ये तो कैसा कॉमेडी जैसा नाम दिया हुआ है, तो ये सब पहले ट्रेडिशनल जो भी लैंग्वेज में Account लिखा जाता था, रीजनल लैंग्वेज में, गुजरात में हम गुजराती में लिखे, महाराष्ट्र में मराठी में लिखे, बंगाल में बंगाली लैंग्वेज में लिखे, वो लैंग्वेज में लिखा जाता था। जैसे कि हम लोग गुजरात के हैं तो ऑब्वियस है कि यहाँ पर हम DESHI NAMA SYSTEM के बारे में जो भी पढ़ाई करेंगे तो उसमें जो देसी गुजराती लैंग्वेज में वर्ड्स यूज होते थे वो हम करेंगे। बट ऑब्वियस है कि हर इंडिया के पूरे स्टेट्स में सब गुजराती में नहीं होता है, ठीक है। DESHI NAMA SYSTEM में हर एक रीजनल लैंग्वेज के हिसाब से वर्ड्स अलग-अलग होते हैं। आप सब लोगों के पास हमारा ये पैम्पलेट होना चाहिए, सभी के सभी टॉपिक्स को हम लोग कवर करेंगे। जो इंपॉर्टेंट चीजें हैं उसको मैंने बोल्ड, अंडरलाइन और हाईलाइट भी किया हुआ है, आपको वो की वर्ड्स के ऊपर फोकस करना है। बाकी की सारी चीजें समझने के लिए ही है जो कि मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, बट वो सिर्फ रेफरेंस के लिए पढ़ोगे। बट जो टिक मार्क किया हुआ है, हाईलाइट किया है, अंडरलाइन किया है, वो आपको एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से याद रहना, रखना पड़ेगा। सबसे पहले हम बेसिक चीजें समझ लेते हैं DESHI NAMA SYSTEM के बारे में। तो DESHI NAMA SYSTEM is one of the oldest accounting system. तो देखो ये ओल्ड सिस्टम है। अब ये ओल्ड सिस्टम एक्चुअली में ऐसा है कि ये डबल एंट्री सिस्टम ही है, है डबल एंट्री सिस्टम ही। मतलब ये ऐसा नहीं है कि सर साइंटिफिक नहीं है, क्योंकि DESHI NAMA SYSTEM, sorry double entry system scientific method है, सिंगल एंट्री सिस्टम प्रॉपर नहीं है। तो सर DESHI NAMA SYSTEM कैसी? तो DESHI NAMA SYSTEM भी प्रॉपर ही है, साइंटिफिक ही है, क्योंकि वो भी डबल एंट्री सिस्टम के ही प्रिंसिपल्स को फॉलो करती है। डिफरेंस सिर्फ ये है कि वो रीजनल लैंग्वेज में, रीजनल स्टाइल में लिखा जाता है, लिखने की स्टाइल थोड़ी अलग है, बट फंडामेंटल प्रिंसिपल्स सेम है, ठीक है। तो यहां पर यही कहा है कि there is a good deal of similarity between the two system. कौन सी टू सिस्टम? एक double entry system and DESHI NAMA SYSTEM. Double entry एंड देसी नामा, दोनों में बहुत सारी सिमिलैरिटी है, ठीक है। In this systems book are known as वही, वही खाता पद्धति हो, इसका दूसरा नाम जो है वो है वही खाता पद्धति। तो बुक्स जो होती है इसको हम लोग कहते हैं वही, बुक्स आर नोन एज वही, and therefore this system is known as वही खाता पद्धति and it is written in regional language. मतलब गुजरात के अंदर गुजराती में लिखेंगे या महाराष्ट्र के अंदर मराठी में लिखेंगे एंड सो ऑन। क्लियर? याद यहां पे रखना जो है वो ये है कि सबसे ओल्डेस्ट सिस्टम है, डबल एंट्री सिस्टम जैसी ही है। इस सिस्टम के हिसाब से बुक्स को हम लोग कहते हैं वही, वही, और इसीलिए इस सिस्टम का नाम है वही खाता पद्धति। या गुजराती नाम से वही खाता पद्धति। ये गुजराती में सुनने में आपको ज्यादा प्रॉपर लगेगा, हिंदी में हम बोलेंगे तो थोड़ा इम्प्रॉपर लगेगा। आगे जो वर्ड्स आएंगे वो ऐसा लगेगा कि सर कैसा बोल रहे हो आप, बट આ એકચ્યુઅલીમાં ગુજરાતી ભાષામાં છે, તો હું આખું ગુજરાતીમાં સમજાવું તો તમને ખબર પડી જશે કે હા વર્ડ જે બોલે છે સર એનો પ્રॉपर ટોન मैच થાય છે। बट इसमें ऐसा होगा कि हम लोग हिंदी में समझ रहे हैं और वर्ड्स आएंगे गुजराती, तो आप लोगों को टोन थोड़ा इम्प्रॉपर लगेगा। बट इसमें बुक्स को कहते हैं वही, सिस्टम को कहेंगे वही खाता पद्धति, और ये रीजनल लैंग्वेज में लिखा जाता है। अभी इस मेथड के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स या फीचर्स या एट्रीब्यूट्स या एलिमेंट्स, मतलब गुणधर्मों के લાક્ષણિકતાઓ દેશી નામા સિસ્ટમ। તો એ શું છે? તો સૌથી પહેલા પહેલું बुक्स। तो बुक्स किस तरह की होती है, तो मैंने आपको यहां पर ही जब टाइटल देखा तभी देखा था कि बुक्स है ना आपको इस तरह के रेड कलर के कवर वाली मिलेगी, લાલ કલરનું પુઠ્ઠું હશે, એની અંદર પ્લેન થોડાક લાઇટ ગ્રીન કલરના પેજીસ હશે, लाइन नहीं होगी उसके अंदर, और इस तरह से सफेद डोरी से डिजाइन की हुई होती है, ठीक है। वही चीजें यहां पर लिखी हुई है। देखो, अब books under this DESHI NAMA system are covered with the red cloth and they are hard bound. मतलब ये लाल कलर का कपड़ा होता है इससे, और हार्ड बाउंड मतलब पुट्ठा जो मजबूत होगा, ठीक है। पेजेस पेपर जितना नहीं होता है, कवर की बात कर रहा हूं, अंदर तो पेजेस ही है, बट उसका जो कवर है वो रेड बाउंड, रेड कलर के कपड़े का एंड हार्ड बाउंड होता है। और design is made on this cover by thick string, मतलब દોરીથી ડિઝાઇન કરાઈ છે, જો તમને અહીંયા દેખાશે વ્હાઇટ કલર થી, આ વ્હાઇટ કલરની દોરી છે, ये व्हाइट कलर की डोरी से इस बुक के ऊपर डिजाइन की जाती है, ठीक है। And these books are in a vertical form. Vertical એટલે ઊભું. બુક્સ તો આમ પણ બધી ઊભી જ હોય છે, તમારા ચોપડા તમે જોશો તો એ પણ ઊભા જ હોય છે, બરાબર. ये तो हमारा जो पीपीटी है उसमें आपको ऐसा हॉरिजॉन्टल दिख रहा है, बुक वैसे स्ट्रेट होती है, જે તમારા નોર્મલ રેગ્યુલર ચોપડા હોય છે એ જ રીતે. कंटेन्स अंदर कैसे पेपर होते हैं, plain white blank sheet tied with the string, मतलब उसके अंदर कवर के अंदर सफेद कलर के प्लेन, लाइनिंग वाले नहीं, प्लेन कोरा व्हाइट कलर के पेजेस होते हैं जिसको स्ट्रिंग से, डोरी से बांधा हुआ होता है, मतलब स्टेपलिंग नहीं होता है, ठीक है, डोरी से बांधा हुआ है। ये बुक की खासियत, रेड कलर का कपड़ा यूज हुआ होता है, हार्ड बाउंड होता है, उसके ऊपर स्ट्रिंग से डिजाइन की जाती है, अंदर व्हाइट कलर के प्लेन पेपर्स होते हैं और उसको रस्सी से, डोरी से, स्ट्रिंग से बांधा जाता है। क्लियर? उसके बाद विक्रम संवत, जिसको भी प्रोनाउंसिएशन में कंफ्यूजन लगे वो लिख दे વિક્રમ સંવત। હવે જે ગુજરાતી ફેમિલી બેકગ્રાઉન્ડ વાળા હશે એમણે આ વર્ડ સાંભળેલો છે, વિક્રમ સંવત કયું ચાલે છે, યર कैलेंडर, यहाँ पर सिंपल वर्ड में कैलेंडर ईयर, पर ये कौन सा कैलेंडर, गुजराती कैलेंडर। जैसे हम लोग एडी यूज करते हैं, अभी कौन सा ईयर चल रहा है, अगर कोई ऐसा पूछा तो 2024 या 25 या 26 एडी ईसवी सन, उस तरह से गुजराती में हम लोग वर्ड यूज करते हैं વિક્રમ સંવત। વિક્રમ સંવત બે હજાર ને એસી ચાલે છે, વિક્રમ સંવત બે હજાર ને છોતેર ચાલે છે। तो ये विक्रम संवत यानी कि ईयर। अब जैसे हमारे जो Account है, फाइनेंशियल ईयर है, वो फर्स्ट अप्रैल से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च तक का होता है। इसमें यहां पर होता है કાર્તક સુદ એકમ થી આસો વદ અમાસ સુધી, मतलब सिंपल वर्ड्स में कहे तो फर्स्ट अप्रैल से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च जैसा। ये मत सोचना कि ओके सर तो इसका मतलब जब फर्स्ट अप्रैल होती है तो यहां पर हम लोग કાર્તક સુદ એકમ સમજી લઈએ ना, ये कहां से शुरू होता है, हम लोग दिवाली का फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं ગુજરાતીમાં, અને એના પછીના વર્ષે આપણે એવું કહે છે નવ વર્ષ શરૂ થયું, નવ વર્ષ શરૂ થયું, तो नौ वर्ष नूतन वर्ष अभिनंदन, मतलब ये ईयर कार्तक सुद एकम, हम कहते हैं कि नया साल सेलिब्रेट किया। और जो बिजनेसमैन होते हैं वो लाभ पांचम से फिर बिजनेस की शुरुआत करते हैं। और दिवाली के दिन चौपड़ा पूजन होता है। अगर गुजराती फैमिली बैकग्राउंड है तो आपको ये सब चीजें पता होगी, अगर आपके घर में ना हो, क्योंकि अगर बिजनेस फैमिली से नहीं हो, बिजनेस फैमिली से हो उसके बाद भी ये चीज इंपॉर्टेंट है कि क्या DESHI NAMA SYSTEM घर पर होती है या नहीं। તો દિવાળીના દિવસે ચોપડા પૂજન થાય, નવા ચોપડા લાવે, એના ચાલલા કરે, અને પછી નવા વર્ષથી એટલે કે કાર્તક સુદ એકમ, દિવાળી પછીનો દિવસ, not first April, but समझने के लिए जैसे first April to thirty first March होता है, वैसे गुजराती कैलेंडर जो हमारा Account होता है वो विक्रम संवत को फॉलो करता है, जो होता है कार्तक सुद एकम से लेके आसो वद अमास तक, ठीक है। कार्तक, मागसर, पोष, महा, ये सब गुजराती महीनों के नाम है। ये यहां पर मैंने ये सब दिया हुआ है, देखो कार्तक यहां से शुरुआत होती है, और देखो हमेशा आप ऑब्जर्व करोगे जनरली दिवाली अक्टूबर नवंबर महीने के मंथ में होती है, देखो, ठीक है। तो यहां पर नॉर्मल केस में जब हमारा अप्रैल होता है ना नॉर्मली, तो वैशाख मंथ ચાલતો હોય છે ગુજરાતી कैलेंडर પ્રમાણે। ये हिंदू गुजराती कैलेंडर है, ये जो जनरल कैलेंडर हम लोग फॉलो करते हैं वो है।
ग्रेगोरियन कैलेंडर इसको कहते हैं, इसकी हिस्ट्री में आपको फिर कभी समझाऊंगा। तो यहां पर ये सारे के सारे मंथ है, ठीक है, ये गुजराती मंथ है। कार्तक यहां से शुरू होता है, मागसर, पोष, महा, फागुन वगैरह वगैरह। याद रखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ नॉर्मल नॉलेज के लिए। કાર્તક સુદ એકમ થી લઈને આસો વદ અમાસ। પછી पेज ऑफ पूजा, मतलब अगर हम लोग रीजनल लैंग्वेज में लिख रहे हैं तो हम लोग तो ट्रेडिशनल लोग हैं, धर्म के साथ जुड़े हुए लोग हैं, तो जैसे ही दिवाली के दिन, मतलब साल के आखिरी दिन चौपड़ा पूजन होता है नए चौपड़े के लिए, मतलब नए साल से जो बुक्स यूज करने वाले वो, तो सबसे पहले पूज-, पेज पर पूजा की जाती है। अगर आपको ना पता हो तो ये चीज पता होनी चाहिए कि पहले पेज पर पूजा की जाती है। देखो इस तरह से जो पहला पेज होगा सीधा Account लिखना शुरू नहीं कर देंगे, वहां पर पूजा करेंगे और जो भी धर्म में जो भी मानते हैं वो लिखेंगे। श्री सवा लखे, श्री गणेशाय नमः लखे, लक्ष्मी देवी नमः लखे, क्योंकि पैसा आ रहा है। गणपति है वो फ्लरिशिंग के लिए, अच्छे दिनों के लिए, मतलब हम उसको पूछते हैं, तो वहां पर ये सारी चीजें लिखी जाती है। શુભ લાભ લખે, જે પણ इंडिविजुअल ભગવાનમાં માનતા હોય એનું નામ લખશે। तो सबसे पहला पेज जो होता है वो पूजा के लिए छोड़ा जाता है, जहां पर नेम ऑफ गॉड लिखा जाता है। फॉर एग्जाम्पल श्री गणेशाय नमः, पर ध्यान रखना ये रीजनल लैंग्वेज में लिखते हो આવી રીતે શ્રી ગણેશાય નમઃ। કોઈ વાર આમ શ્રી સવા આવી રીતે લખતા હોય, સાથીઓ પાડશે। तो ये सब पहले पेज पर किया जाता है। तो एक क्वालिटी ये होती है कि DESHI NAMA SYSTEM में पहले पेज पर हमेशा पूजा की जाती है, ठीक है। કંકુ લેશે, પછી આ થર્ડ આંગળી લઈને શ્રી સવા, શ્રી ગણેશાય નમઃ એવી રીતે, અથવા એની માટે સ્પેશિયલ લાકડી જેવી પેન પણ આવતી હોય છે, तो उससे भी लिख सकते हैं। वो डिपेंड करता है इंडिविजुअल टू इंडिविजुअल, ये कोई रूल्स रेगुलेशन नहीं है, लॉ नहीं है। हर एक फैमिली अपने ट्रेडिशन, अपने घर पे जो सालों से सिस्टम यूज कर रहे हैं उसके हिसाब से करते हैं। Then use of the word Shri, अब ऑब्वियस है कि अगेन हिंदू कल्चर में तो हम लोग सामने वाले को रिस्पेक्ट देना ये प्रीफर करते हैं। तो कोई भी Account का नाम, गुजराती में Account को कहेंगे ખાતું, કોઈ પણ ખાતાનું નામ લખશે તો એની આગળ એક રિસ્પેક્ટ માટે શ્રી વર્ડ લગાવશે। तो देखो नेम ऑफ Account, Account मतलब खाता, is preceded with the word Shri, मतलब आगे श्री वर्ड लगेगा ही। अभी सर श्री भाविन सर ये सही है, बट फॉर एग्जाम्पल घर खर्च खातू ऐसा आवे, ऐसा आता है तो श्री घर खर्च खातू ऐसा तो और नहीं लगेगा, मेल के नाम के आगे श्री लगेगा, बाकी सबका क्या करे, फीमेल का नाम है तो क्या करे, सबके नाम के आगे श्री लगेगा।
That is not for gender specification. ये एक सिस्टम है कि हम कोई भी Account मतलब खातू उसका नाम लिखते हैं उससे पहले श्री वर्ड लिखेंगे। तो श्री भाविन सर खातू, श्री मूड़ी खातू, श्री उपाड़ खर्च खातू, श्री दुकान खर्च खातू, जो भी है आगे श्री वर्ड लगेगा, just for the gesture of respect. Clear? तो याद रखना है कि हर एक खाता मतलब हर एक Account के नाम के आगे श्री वर्ड लगता है। Then सड़ अथवा फोल्ड, एस ए एल लिखा है पर तुमने આવી રીતે सड़ मतलब फोल्ड। अभी ये फोल्ड या सड़ मतलब क्या होता है, तो जैसे हम लोग हमारे डबल एंट्री सिस्टम में क्या करते हैं, स्केल पेंसिल लेके टेबल ड्रॉ करते हैं। हालांकि अभी आज के समय में तो कंप्यूटराइज होता है, बट पहले क्या करते थे, स्केल पेंसिल से लाइन ड्रॉ करते थे। DESHI NAMA SYSTEM में स्केल पेंसिल से लाइन ड्रॉ नहीं की जाती है, पेज को फोल्ड किया जाता है। अभी ये आपने किया हुआ है फाइनल Account करते वक्त, बट आप सिर्फ एक ही बार फोल्ड करते थे और फिर यहां पर लाइन ड्रॉ कर ही देते थे। जबकि DESHI NAMA SYSTEM में ऐसा नहीं होता है लाइन ड्रॉ करना। ये जो आपको फोल्ड दिखा ना वही लाइन, अभी जहां पर जितने भी टेबल बनाना है उसके हिसाब से फोल्ड करते जाते हैं पेज को। अभी इतना फोल्ड किया मतलब चार आपको टेबल मिलेंगे। देखो एक दो तीन चार, एक और बार फोल्ड करोगे तो छह कॉलम बन जाएंगे, लेफ्ट साइड पर तीन, राइट साइड पर तीन। आपको जो आगे हम पढ़ेंगे उसमें जो बुक्स आएगी उसमें कुछ बुक्स में छह कॉलम होने चाहिए, कुछ बुक्स में आठ कॉलम होने चाहिए। तो इसको एक और बार फोल्ड करोगे तो छह हो जाएंगे, एक और बार फोल्ड करोगे तो आठ हो जाएंगे। सर पेज खराब नहीं हो जाएगा? नहीं, ये सिस्टम ही है, ऐसे ही वो लोग लिखते थे, ठीक है। तो ये स्टूडेंट ऐसा ना सर मारू पेज बगाड़ना क्यों तुम्हें, ये DESHI NAMA SYSTEM में होता ही ऐसा था। तो पेज को इस तरह से फोल्ड कर दिया जाता है और जो फोल्ड जो लाइन बनी उसको कहते हैं सड़। तो देखो the pages in each books of accounts are with fold सड़, चाहे वो रोजमेड हो, ये बुक के नाम आगे आएंगे, रोजमेड, बैठोमेड, खाता वही, have pages with eight fold. Eight fold है तो आपको कितनी बार फोल्ड करना पड़ेगा, फोर टाइम्स। फोर टाइम्स पेज को फोल्ड करोगे तो आपको आठ सड़ यानी कि आठ फोल्ड यानी कि आठ कॉलम मिलेंगे। जबकि जो सब्सिडियरी बुक है उसके अंदर छह फोल्ड होते हैं, ये आगे हम पढ़ेंगे। पर जैसा मैंने आपको कहा कि कुछ बुक है जिसमें छह फोल्ड यानी कि छह सड़ होते हैं और कुछ बुक्स है उसमें आठ सड़ होते हैं। अभी कौन सी बुक में छह और कौन सी बुक में आठ, तो सब्सिडियरी बुक मतलब पेटा नोट उसमें छह, बाकी सब यानी कि रोजमेड, बैठोमेड के खाता वही उसके अंदर आठ सड़ यानी कि फोल्ड होते हैं। Then credit and debit, तो ये सिंपल है, गुजराती में क्रेडिट के लिए वर्ड यूज करते हैं जमा और डेबिट के लिए वर्ड यूज करते हैं उधार, ठीक है। तो उधार जमा, डेबिट क्रेडिट, ठीक है। और जो हमने पेज फोल्ड किए आठ कॉलम बने, तो उसमें से जो लेफ्ट साइड पर चार होते हैं दे आर फॉर क्रेडिट, ये ध्यान रखना है। एंड Remaining four are debit. मतलब उल्टा हो रहा है, देखो DESHI NAMA SYSTEM में उल्टा हुआ। देखो ध्यान से समझो, ये DESHI NAMA SYSTEM, उसमें लेफ्ट मतलब क्या, क्रेडिट जमा, एंड राइट मतलब डेबिट यानी कि उधार। वहीं पर अगर आप डबल एंट्री सिस्टम याद करो, डबल एंट्री, तो डबल एंट्री में क्या होता है याद करो, आपने टेबल बनाए हुए हैं, लेफ्ट साइड पर क्या होता है debit, trading account, P and L account सब याद करो। लेफ्ट साइड पर डेबिट होता है एंड राइट साइड पर क्या होता है दोस्तों, क्रेडिट होता है। DESHI NAMA SYSTEM की बात नहीं कर रहा हूं, double entry system, left side debit right side credit. पर DESHI NAMA SYSTEM में उल्टा है, लेफ्ट साइड पर जो चार फोल्ड होंगे उसको हम लोग बोलेंगे जमा मतलब क्रेडिट, और जो राइट साइड पर चार फोल्ड आएंगे उसको हम क्या बोलेंगे, उधार मतलब डेबिट। उल्टा है, डबल एंट्री सिस्टम का उल्टा, ऐसा याद रखना। और डेबिट के लिए उधार, क्रेडिट के लिए जमा word. Then methods of writing in the fold और सड, मतलब ये जो फोल्ड हमने किया उसमें हम लिखेंगे किस तरह से। तो देखिए यहां पर क्या कहा है, in the DESHI NAMA while recording the transaction in rose made और बैठो मेड ऑन आइदर क्रेडिट मतलब जमा और डेबिट यानी कि उधार, the amount of economic transaction is recorded first. This is very important. देखो यहां पर भी DESHI NAMA SYSTEM से अलग हुआ, सॉरी डबल एंट्री सिस्टम से अलग हुआ। डबल एंट्री सिस्टम में क्या होता था, हम लोग पहले पर्टिकुलर लिखते थे और बाद में अमाउंट लिखते थे, जबकि DESHI NAMA SYSTEM में क्या हो रहा है, पहले अमाउंट लिखेंगे और बाद में पर्टिकुलर्स, पर्टिकुलर्स को हम लोग वर्ड देंगे विगत, वो लिखेंगे। देखिए यहां पर ये कॉलम है चार लेफ्ट साइड के लिए और ये राइट साइड के लिए। राइट साइड को हम लोग उधार बोलेंगे। तो अब जब यहां पर अमाउंट लिखनी होगी या कोई ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करना होगा तो डेबिट साइड पर हम लोग अमाउंट लिखेंगे, फॉर एग्जांपल 5000 पहले, डेबिट नहीं सॉरी लेफ्ट साइड पर, और फिर यहां पर हम लोग नाम लिखेंगे कि ये किस चीज का है, तो फॉर एग्जांपल श्री मूड़ी खाते। तो पहले अमाउंट और बाद में पर्टिकुलर्स, जबकि डबल एंट्री सिस्टम में ऑपोजिट है, पहले पर्टिकुलर और उसके बाद अमाउंट लिखते हैं। प्रिंसिपल सेम ही है, बस मैंने कहा ना लिखने की सिस्टम थोड़ी अलग है, ठीक है। लेफ्ट राइट उल्टा हो गया, पहले अमाउंट और फिर पर्टिकुलर्स, बाकी लिखना तो एज इट इज ही है, ठीक है। तो यही चीज यहां पर लिखी हुई है और इसके बाद नरेशन भी लिखा जाता है। The first fold is for the amount and the remaining three folds are for the particulars of the transaction. So मैंने आपको बताया कि पहले अमाउंट लिख देंगे और फिर जो तीन कॉलम तीन सड़ हुए उसके अंदर हम पूरा पर्टिकुलर लिख देंगे, जो हम लोग इस डबल एंट्री सिस्टम में पहले करते हैं। बड़ा कॉलम होता है पर्टिकुलर का, छोटा कॉलम होता है अमाउंट का। यहां पर भी यही है, पर यहां पर वो पर्टिकुलर का कॉलम तीन सड़ में आपको देखने को मिलेगा, तीन को मिलाओ तो एक होगा, ऐसा। क्लियर?
चलिए, the method of writing the amount, amount कैसे लिखेंगे? तो while entering the amount in the DESHI NAMA SYSTEM, a sign which is used is known as होलायो और ओलायो, which is put between the amount in rupees and पैसा। हालांकि आज के समय में तो पैसा को कोई रिकॉर्ड ही नहीं करता है, बट पहले जब ये पैसे रिकॉर्ड होते थे तो इस तरह से लिखा जाता था। फॉर एग्जाम्पल 5000 रुपए और 50 पैसे, तो 5000 और फिर ऐसे जीरो, थोड़ा जे जैसा साइन करना पड़ता था। जे जैसा साइन किया और उसके बाद पैसा, सपोज जीरो जीरो है तो जीरो जीरो ऐसा है, 5120 रुपए और 25 पैसे, तो इस तरह से लिखा जाता था। और ये जो साइन हम करते थे इसको कहते थे, देखो ये देखने को मिला जे जैसा, उसको हम लोग बोलेंगे होलायो या फिर ओलायो। देखो ये 125 यहां पर लिखा, 125 रुपए और 50 पैसे, तो ऐसे लिखेंगे 125.50, 50 पैसे जो है उसको थोड़ा छोटा लिखेंगे, थोड़ा नीचे लिखेंगे, इस तरह से लिखा जाता है। मैं यहां पर लिखा है, एक दो और लिख देता हूं। देखो यहां पर 125.25 है, तो इसको हम ऐसा लिखेंगे 125 25 है, सॉरी, तो 25। समझ में आया? और ये जो साइन हमने की जे जैसी, उसको हम लोग कहेंगे होलायो, गुजराती नाम से, अथवा ओलायो, होलायो ओलायो, क्योंकि गुजराती में क्या है, ह अ बहुत जल्दी हो जाता है, ठीक है। समझ में आयो यहाँ સુધી? એના પછીનો तो कॉमन है लैंग्वेज, तो रीजनल लैंग्वेज में हम लोग लिखते हैं, it is written in regional language, जो हमने आगे भी डिस्कस कर लिया, गुजराती, बंगाली, मराठी, जो भी लैंग्वेज है, तेलुगु, कन्नड़, जो भी लैंग्वेज है वो लैंग्वेज में लिखेंगे। एंड इंक, जब ये लिखेंगे तो हम लोग जैसे ब्लू कलर की पेन से लिखते हैं, वैसे DESHI NAMA SYSTEM जो है it is written with black ink, मतलब ये ब्लैक कलर की, देखो ये मैंने ब्लैक लिया, इससे हम लिखेंगे जो कुछ भी लिखना है, श्री भाविन सर खाते, ठीक है, अगर हिंदी में लिखते हैं तो, गुजराती में लिखते हैं तो गुजराती में, बट यहां पर ब्लैक इंक यूज की जाएगी। एम आई क्लियर? तो यहां पर हमारा जो पहला टॉपिक है क्वालिटीज और कैरेक्टरिस्टिक्स और फीचर्स ऑफ DESHI NAMA, ये कंप्लीट हुआ। एवरीवन इज क्लियर? चलिए नेक्स्ट, कौन-कौन से बुक्स बनाए जाते हैं DESHI NAMA SYSTEM के अंदर? जैसे डबल एंट्री सिस्टम के अंदर हम लोग बनाते हैं journal entry, subsidiary book, subsidiary book के अंदर भी purchase book, purchase return, sales, sales return, cash book, debit मतलब bills receivable book, bills payable book और जर्नल प्रॉपर। तो ये अलग-अलग उसके बाद बनाते थे लेजर पोस्टिंग यानी कि लेजर बुक। तो ये सब अलग-अलग बुक्स और trial balance, trial balance book नहीं है, ટ્રાયલ બેલેન્સ તો સ્ટેટમેન્ટ है, ठीक है। जर्नल एंट्री वो बुक है, सब्सिडियरी बुक्स बुक है, लेजर वो बुक है। तो ये जब बुक हम लोग डबल एंट्री सिस्टम में बनाते थे, वैसे DESHI NAMA SYSTEM में कौन सी बुक होती है और उसको क्या कहा जाता है? तो सबसे पहले आएगा एक रफ बुक, सिर्फ नॉर्मल नॉलेज के लिए। रफ बुक क्या है कि देसी सिस्टम में जब कस्टमर आएगा दुकान पर सामान खरीद के जाएगा तो एक मिनट रुको मैं अच्छे से प्रॉपरली लिख दूं सब कुछ। જયાબેન આટલા રૂપિયાનો માલ લઈ ગયા છે, એમાં પચાસ લીટર તેલ હતું, દ-, દસ કિલો ચોખા હતા, વીસ કિલો આ હતું, બધું લખું પછી તમને આપું ભારો. એવું નહીં કરે, લઈ જાય પછી એમનેમ રેન્ડમલી એમને જે ખબર પડે ને એમની રીતે એ લખી દેશે કે ભાઈ પાંચસો બાર રૂપિયા થયા, પાંચસો બાર જયા, એમને ખબર પડી જાય. પછી શાંતિથી જ્યારે ફ્રી થાય ને ત્યારે લખશે. એક પેજ હોય અહીં ઘડી લખશે ભાવિન સરને પાંચસો ને બાર રૂપિયા આપ્યા, ચલો પાંચસો બાર તો આવી ગયા, બીજી કોઈ અમાઉન્ટ કરી દઈએ, સાતસો ને પચીસ રૂપિયા ભાવિનભાઈ મળ્યા, આવું એમની રીતે લખી દેશે. સર અમને કશું ખબર ના પડી, આપણને ખબર પાડવાની બી નથી. वो अपने हिसाब से लिखेंगे। कई बार नहीं होता आपकी बुक में आपने रफ वर्क किया हो, टीचर बोलेंगे क्या लिखा है तुमको कुछ समझ, हमको तो कुछ समझ में नहीं आता। सर मुझे समझ में आ गया, मैं इससे आगे फेयर में लिख दूंगा, आप चिंता मत करो। तो आपने जैसे रफ में लिखा है वो कैसे टीचर को समझ में नहीं आता है, वैसे वो बिजनेसमैन है, वो बिजनेसमैन अपने हिसाब से रफ वर्क लिख देता है। फिर बाद में दिन के अंत में जब उसको शांति से टाइम मिलेगा या जब कस्टमर नहीं होंगे तब वो उसे फेयर करेगा। तो जब वो पहले जो भी इंफॉर्मेशन रैंडमली लिख देता है तो उसको बोलेंगे रफ बुक। तो देखो, in order not to forget the transaction, the small trader, small traders ये यूज करते हैं क्योंकि स्मॉल ट्रेडर्स है तो दिन में आठ दस बारह पंद्रह ट्रांजैक्शन होंगे, ज्यादा नहीं होंगे, तो वो एक बार रफली लिख दे ताकि भूल ना जाए। પાંચસો બાર રૂપિયા, સાતસો પચીસ રૂપિયા, એક હજાર ને ત્રેવીસ રૂપિયા એટલું લખી દે. પછી શાંતિથી એક આજના દિવસનું છે તો યાદ આવી જશે, હા સાતસો બાર તો ભાવિનભાઈ આપી ગયા હતા, પાંચસો બાર રૂપિયાનું જયાબેન લઈ ગયા હતા. તો એ પછી શાંતિથી બેસીને વિચારીને ફેર કરશે. This is not perfect, but वो सिस्टम चलती थी और चलती थी इसलिए हम लोग पढ़ रहे हैं, ठीक है, कि क्या चलता था। The transactions are many and hence record them either in a diary or notebook. ये बड़े बिजनेसमैन करते हो, जो जैसा मैंने कहा कि छोटे बिजनेसमैन क्या करते हैं, रफ में लिखते हैं, रफ बुक बनाते हैं। बड़े बिजनेसमैन जो है वो थोड़ा प्रॉपर करते हैं, होता तो वो भी रफ ही है बट थोड़ा प्रॉपर, जिसको कहते हैं ઘડિયું, સુડિયું અથવા દનિયું। આ ગુજરાતી નામ મેં કીધા। अभी याद रखने के लिए ઘડિયા, સુડિયા और દનિયા, બટ ગુજરાતી નામ છે ઘડિયું, સુડિયું, દનિયું, મતલબ રફ બુક. આનો મતલબ શું થયો? રફ બુક, ઠીક છે, જેને અડધિયા તરીકે પણ રફ બુક મતલબ જે બડા મોટા બિઝનેસમેન છે એ જે મેન્ટેન કરે છે ઘડિયું, સુડિયું કે દનિયું, અને નાના બિઝનેસમેન જે મેનેજ કરે છે જેને આપણે રફ બુક કીધી, ગુજરાતીમાં કહીશું અડધિયું. A book in use for such rough record is known as અડધિયા. આપણે કહીશું અડધિયું, અડધિયામાં લખી દો.
સર બળદિયા જેવું લાગે છે, અડધિયામાં લખી દો, मतलब रफ में લખી દો एक बार। तो छोटे बिजनेसमैन के लिए जो रफ बुक है उसे कहेंगे अड़धिયું, और जो बड़े बिजनेसमैन है उसके लिए जो रफ टाइप बुक है उसको हम कहेंगे घड़िયું, सुड़िયું अथवा दनिયું। क्लियर? नाम याद रखना थोड़ा डिफिकल्ट रहेगा, समरी नोट्स आपको लास्ट में मिलेगी, या आप भी चाहो तो लिख सकते हो। रफ बुक स्मॉल बिजनेसमैन अड़धिયું, बिग बिजनेसमैन घड़िયું, सुड़िયું, दनिયું, बस सिंपल हो गया। रोज मेड, रोज मेड इज लाइक जर्नल एंट्री, ऐसा समझो, रोज मेड लाइक journal entry. The way in which journal is maintained under the double entry system of accounting, rose made is maintained in the same way under DESHI NAMA SYSTEM. मतलब जैसे डबल एंट्री सिस्टम में हम लोग जर्नल एंट्री बनाते हैं, देसी नामा सिस्टम में वो जो हम जर्नल एंट्री टाइप लिखेंगे उसको हम बोलेंगे रोज मेड, ठीक है। और उसके अंदर क्या होता है, लास्ट में रोज मेड मतलब डेली लिखा, और फिर लास्ट में हम क्लोजिंग कैश बैलेंस ढूंढते हैं, क्लोजिंग बैलेंस इज डिराइव्ड, जिसको हम बोलते हैं पुरांत बाकी, पुरांत बाकी इंग्लिश में हम कहते हैं बैलेंस कैरी फॉरवर्ड, બાકી આગળ લઈ ગયા, તમે એવું લખતા હતા ગુજરાતીમાં, तो उसको बोलते हैं श्री पुरांत बाकी। और ये जो रोज मेड है वो डे टू डे बेसिस पर मेंटेन होता है, ठीक है। उसके बाद बैठो मेड, तो बैठो मेड इज अनदर फॉर्म ऑफ रोज मेड, मतलब रोज मेड જેવું જ છે, ડિફરન્સ શું છે? Small traders और businessman whose quantum of transaction is comparatively less may maintain a complete mail, main word यहां पर है, at the end of a week और fortnight और अ मंथ, और इसको हम लोग बोलेंगे बैठो मेड अथवा ठाम मेड। अभी डिफरेंस क्या आया, रोज मेड, चलो मैं यहां पर बता देता हूं तो समझ में आ जाए आपको। रोज मेड बिग बिजनेस डेली, जबकि बैठो मेड अथवा ठाम मेड स्मॉल बिजनेस यूज करेंगे। और वो क्या करते हैं, डे टू डे ट्रांजैक्शन नहीं लिखेंगे। अभी है ही कितने, एक दिन के दो ट्रांजैक्शन है, तो दो ट्रांजैक्शन के लिए क्या बुक लिखने के लिए बैठे, तो वो क्या करेंगे, वीकली, फोर्टनाइटली या मंथली, मतलब एक हफ्ते में, पंद्रह दिन में या एक महीने में बैठ के सारे ट्रांजैक्शंस लिखेंगे, तो उसको हम बोलेंगे बैठो मेड। डे टू डे बेसिस पर लिखेंगे तो रोज मेड दस पंद्रह दिन के अंदर लिखते हैं, वीकली, मंथली एटसेट्रा।
तो उसको कहेंगे बैठो मेड, बैठो मेड अथवा ठाम मेड। ये नोट लिख देना, समरी नोट याद रखने में बहुत आसानी रहेगी आपको। उसके बाद खाता वही मतलब लेजर, जैसा डबल एंट्री सिस्टम में लेजर बुक होती थी, लेजर पोस्टिंग, खाता वही खतौनी, उसको यहां पर कहते हैं खाता वही। लेजर खाता वही is the main book of Account. वैसे भी आपको ये डबल एंट्री सिस्टम में भी आ गया है कि प्रिंसिपल बुक ऑफ Account वो लेजर होता है। Primary book journal, primary book journal, प्राथमिक ચોપડો આમ નોંધ અને મુખ્ય અથવા પ્રધાન ચોપડો मतलब प्रिंसिपल बुक, उसको हम कहते थे लेजर। तो यहां पर यही चीज का है कि जो लेजर है is the main book, main book यानी कि प्रिंसिपल बुक, जिसमें हम लोग क्या कहेंगे, खतौनी करेंगे, खाता वही में खतौनी करेंगे। और वो खतौनी किसमें से होगी, रोजमेड या बैठोमेड या सब्सिडियरी बुक में से होगी। जैसा हम लोग आमनोंद पर से खाता वही में खतौनी करते थे, जर्नल पर से लेजर पोस्टिंग करते थे, वैसे यहां पर आमनोंद के लिए वर्ड होता है रोजमेड, या छोटे बिजनेसमैन है तो बैठो मेड के ठाम मेड बनाओ सर, કે પછી સબસિડિયરી बुक બનાવે जो नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस વધારે હોય तो, मतलब पेटा नोंद। तो उसमें से क्या होगा, लेजर पोस्टिंग मतलब खाता वही में रिकॉर्ड किया जाएगा, जिसको हम कहते हैं खाता वही, ठीक है, जिसमें एट फोल्ड होते हैं, लेफ्ट साइड के लिए चार, राइट साइड के लिए चार। जो ऑलरेडी आगे आ चुका है कि जो पहले लेफ्ट साइड वाले इसमें है वो debit and other four are credit. ध्यान रखना यहां पर उल्टा है, this is same as double entry. वो रोजमेड में उल्टा निकला, रोजमेड में क्या था, लेफ्ट साइड मतलब क्रेडिट जमा, राइट साइड मतलब डेबिट उधार, जबकि खाता वही में as it is double entry system जैसा ही है, left side debit right side credit. उसके बाद पेटा नोट जो हमने अभी कह दिया, अलग-अलग जो सब्सिडियरी बुक्स होती थी, वैसे ही गुजराती में भी अलग-अलग अगर बिजनेस बड़ा है, नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन ज्यादा है, तो एडिशनल टू रोजमेड हम लोग पेटा नोंद या पेटा वही भी बनाते हैं। जैसे purchase book, sales book, purchase return, sales return, इसमें ये सब गुजराती पेटा नोंद के नाम है। जमा नोंद मतलब परचेस बुक, उधार नोंद मतलब सेल्स बुक, જેને ગુજરાતીમાં વકરા નોંધ કહેવાય, દાગીના મેળ જેને જણસ વહી પણ કહેવાય, इंग्लिश में वो होता है स्टॉक रजिस्टर, गुजराती में होता है દાગીના મેળ કે આંકડા વહી કે સુધા વહી કે કાચી વહી, मतलब रफ टाइप बुक। देन ઉઘરાણી નોંધ, ઉઘરાણી નોંધ मतलब डेटर्स, કેટલા રૂપિયા ઉઘરાવવાના છે, ये सब गुजराती नाम है। જાંગડ નોંધ, કરાર નોંધ, વ્યાજ વહી, વ્યાજ વહી છે, ડબલ્યુ આઈ નથી, વહી, હુંડી વહી मतलब बिल्स, देन कबाला वही अथवा करार नोंध અને बैंक वही, ये सब अलग अलग टाइप की पेटा नोंध है। गुजराती नाम है, आपको यही नाम याद रखने होंगे। इसके अंदर हम डिटेल में नहीं जा रहे क्योंकि आपके सिलेबस में नहीं है डिटेल में, और आपको रियल लाइफ में कहीं काम पे भी नहीं लगने वाला है, इसलिए मैं इसको डिटेल में नहीं ले जा रहा हूँ, सिलेबस के अकॉर्डिंगली ही चल रहा है। देन आवरो, आरो और अवरो, ये दो वर्ड्स भी आते हैं। तो अब ये अवरो क्या है, तो ट्रांजैक्शंस रिकॉर्डेड इन रोज मेड और बैठो made and subsidiary book are again recorded in another book at the end of 15 days or a month, and such book is called आवरो। ये कैसा है पता है, कुछ स्टूडेंट्स क्या होते हैं कि सर मैं अभी रफ में लिख रहा हूँ, घर पर जाके मैं फेयर में अच्छे हैंडराइटिंग से लिखूंगा। कॉलेज में ऐसा कोई नहीं करता है। स्कूल लाइफ में हम क्या करते हैं, સર અહીંયા સ્કૂલમાં છે ને મેં સરસ રીતે પહેલા હું એકવાર રફમાં લખી દઉં છું, પેન્સિલથી લખી દઉં છું, કાચું લખી દઉં, પછી મેં ઘર જઈને સરસ છે ને મોતીના દાણા જેવા અક્ષરથી લખીશ, मतलब बहुत अच्छे से बुक मेंटेन करूंगा। ऐसा कुछ स्टूडेंट्स करते थे। अब यहाँ पर इसका मतलब ये नहीं है, पर है क्या मतलब कि यहाँ पर हम जो डे टू डे बेसिस पर लिखते हैं ना, सेम वही चीज 15 दिन के बाद फिर से एक और बुक में लिखेंगे और उस बुक को हम कहेंगे आवरो। ठीक है, तो आवरो मतलब जो रोज मेड या बैठो मेड में, रोज मेड में जो हमने डे टू डे बेसिस पर लिखा है उसको 15 दिन के बाद एक और दूसरी बुक में लिखेंगे, क्योंकि इसका पर्पस क्या होता था, उस वक्त तो डिजिटल रिकॉर्ड्स थे नहीं, बुक मैनुअल रिकॉर्ड ही थे। बारिश हो गई सब भीग गया, चोरी हो गई सब चला गया, तो, तो दो चार जगह पर लिखा होगा तो सेफ्टी रहेगी। जैसे हम लोग क्या करते हैं, कॉपी पेस्ट दो चार जगह पर कर लेते, कोई पीडीएफ भेजे तो लैपटॉप में भी रखो, मोबाइल में भी रखो, डाउनलोड भी कर दो, व्हाट्सएप पर भी है, एप्लीकेशन के ऊपर भी हमने रखा हुआ है। तो कैसे दो चार जगह पर सेम चीज को बचा के रखा है कि अगर कहीं से एक जगह से मिसप्लेस हो जाए तो दूसरी जगह पर अपने पास सेफ हो। Clear, that is the purpose. When posting is done from the completing आवरो it is known as पाकूनामू। तो अगर आपको ये पूछता है कि व्हाट इज पाकूनामू, तो पहले आवरो क्या है वो लिखना है कि the transactions recorded in रोजमेड और बैठोमेड are recorded again in another book after 15 days which is called as आवरो। तो यहाँ पर क्या होगा, डबल चेक हो जाएगा। अगर पहली बार लिखने में कुछ गलती है तो आप फिर से लिख रहे हो तो वहां पर गलती आपको पता चल जाएगी, और उसके बाद आप Account का वर्क कर रहे हो, मतलब सब कुछ डबल वेरीफाई करके आप कर रहे हो, तो उसको हम बोलेंगे पाकूनामू, मतलब प्रॉपरली एक्यूरेटली चेक किया हुआ Account, पाकूनामू। चलो डन। तो यहां पर ये जो बुक्स आती थी उसका भी पॉइंट कंप्लीट हुआ, जरूरत लगे तो एक बार इसको अच्छे से रिफर कर लो। जो ये सब कीवर्ड्स दिखे, जो मेन मैंने हाईलाइट करवाया, टिक करवाया, समरी नोट्स में लिखने के लिए कहा, 5 मिनट लेके ये सारे नाम को अपने माइंड में अच्छे से रिपीट कर लो। चलिए यहां तक चीजें अगर आपने रिफर कर ली हो तो अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं। अ, पर पहले मैं एक बार आप सभी स्टूडेंट्स को इन्फॉर्म कर दूं कि आप या आपके कोई भी फ्रेंड्स है जो Commerce स्ट्रीम के कोई भी कोर्स के लिए 11 12th F I S Y T Y B Com, Company Secretary and even we are also starting S S social science subject, this is completely free.
For all the students of 8 9 10th या 11 12th commerce Gujarati medium या इंग्लिश मीडियम या बीकॉम के किसी भी ईयर में या Company Secretary के कोर्स के लिए, तो Sahas Institute में अलग अलग mode, offline mode, online live mode and Sahas application mode पर एडमिशन ओपन है। बहुत ही नॉमिनल फीस पर बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी के एजुकेशनल फीचर्स प्रोवाइड करते हैं, सभी स्टूडेंट्स को समझ में आए, उनका नॉलेज और रिजल्ट बढ़े, इसी कोशिश इसके अंदर की जाती है। चलिए अभी हम लोग डिस्कस करते हैं वेरियस टर्म्स, टर्म्स यानी कि words which are used in DESHI NAMA SYSTEM, क्योंकि DESHI NAMA SYSTEM के अंदर वैसे तो आगे भी हमने देखा कि कुछ वर्ड्स ऐसे हैं जो कि आपको समझने में कंफ्यूजन क्रिएट कर सकते हैं। गुजराती नाम है, that is the only reason. तो वो गुजराती नाम क्या है और उसका इंटरप्रिटेशन क्या है, या डबल एंट्री सिस्टम में इंग्लिश लैंग्वेज में उसका क्या मतलब होता है, यही अपने को समझना है। तो सिंपल है, मेन मेन कीवर्ड्स याद रखना है कि ये गुजराती नाम, उसका इंग्लिश नाम आपके माइंड में क्या है और उसके बारे में क्या आपको पता है, तो वही चीज एक्सप्लेन करनी, ठीक है। अगर ऐसा है कि सर मुझे तो इसका इंग्लिश नाम ही नहीं पता है, तो अपने को डिटेल में देखने की जरूरत पड़ेगी। जैसे कि सबसे पहला नाम है श्री भंडोड़ खातू। श्री भंडोड़ खातू, अभी जो भंडोड़ होता है इंग्लिश में उसको कहते हैं कैपिटल। तो भंडोड़ खातू मतलब कैपिटल Account. तो क्या कैपिटल क्या है आपको पता है? एनी कैश, असेट्स और goods brought in the business by owner is called capital. Investment made by owner in the business is called capital. ये आपको आ चुका है टर्मिनोलॉजीज में। बस तो वही चीज देसी नामा में हम लोग कहेंगे ભંડોળ। તો ભંડોળ મતલબ મૂડી।
ભંડોળ તમે અહીંયા મૂડી ખાતું પણ વર્ડ યાદ રાખી શકો છો, ભંડોળ ખાતું અથવા મૂડી ખાતું. મૂડી મતલબ તમારા નેચરની વાત નહીં કરતો સર, અમારું મૂડી, અમારું મૂડ ગમે ત્યારે બદલાઈ જાય છે એટલે અમે એકબીજાને મૂડી કહીએ છીએ. वो M double O D Y होता है, this is M U D I, મૂડી. जैसे શ્રી કીર્તનનું મૂડી ખાતું,
શ્રી ભાવિન સરનું મૂડી ખાતું मतलब Bhavin sir capital Account.
Clear? Shri શ્રેયનું મૂડી ખાતું, एग्जाम्पल के तौर पर इंग्लिश में लिख के दिखा देता हूं, ભાવિન સર્સ કેપિટલ Account.
ગુજરાતીમાં એને કહીશું શ્રી ભાવિન સરનું મૂડી ખાતું, બરાબર, કે શ્રી ભાવિન સરનું ભંડોળ ખાતું. દેન ઘર ખર્ચ ખાતું. अभी घर खर्च नाम से ही पता चल जाएगा, ड्राइंग।
तो यहां पर लिख दो ड्राइंग, घर खर्च मतलब ड्राइंग। ગુજરાતીમાં ઉપાડ,
તો ઉપાડ ખાતું લખે કે પછી ઘર ખર્ચ ખાતું લખે, બંનેનો મતલબ સેમ જ થયો. Any cash, goods or asset withdrawn from the business by the owner for his personal use is called drawing in double entry system. The same thing is called ઉપાડ ખાતું અથવા ઘર ખર્ચ ખાતું in DESHI NAMA SYSTEM. Everyone is clear? सबको समझ में आ रहा है?
चलिए यहां पर उसके नाम लिखे, શ્રી ભાવિન સરનું ઉપાડ ખાતું, રિયાનું ઉપાડ ખાતું કે ઘર ખર્ચ ખાતું, મતલબ એક જ થાવ.
फिर श्री दुकान खर्च खातू। अभी दुकान खर्च खातू मतलब
मिसलिनियस एक्सपेंडिचर, सन्ड्री एक्सपेंस, गुजराती में परचूरण खात खर्च।
तो यहां पर आप लिख सकते हो मिसलिनियस एक्सपेंस और सन्ड्री एक्सपेंस अथवा गुजराती में परचूरण खर्च खातू,
जिसको यहां पर हम बोलेंगे श्री दुकान खर्च खातू। मतलब कोई छोटे मोटे खर्च है जिसका एक्चुअल टाइटल क्या रखे वो समझ में नहीं आता है। अभी पानी पूरी खाई है दस रुपए की, क्या लिखूं इसमें, दुकान खर्च खाते लिख दो, ठीक है। अगर ऐसे कोई छोटे मोटे खर्चे हैं, दो रुपए की जेरोक्स, अभी दो रुपए में क्या लिखूं, या दो रुपए मैंने बैगर को दिए, चलो जेरोक्स का तो भी लिख भी सकता हूँ, दो रुपए मैंने, पांच रुपए मैंने बैगर को दिए, क्योंकि दो रुपए नहीं दे सकता आज के समय में, हम दो देंगे तो बोलेगा तू मेरे बाजू में आके बैठ जा, तुझे ज्यादा जरूरत है, पांच तो मैं तुझे दे सकता हूँ।
तो यहां पर ध्यान रखना है, दुकान खर्च खातू is for sundry expense, miscellaneous expenses. छोटा मोटा खर्चा जो है
वो उस खर्च के नाम से भी लिख सकते हैं, या फिर कुछ कंफ्यूजन है कि नाम नहीं लिखना है, ऐसा पानी पूरी खाई, भिखारी को दान दिया, ऐसा नहीं लिखना है, तो जैसे हम लोग डबल एंट्री सिस्टम में सन्ड्री एक्सपेंस या मिसलेनियस एक्सपेंस लिखते हैं, ગુજરાતીમાં એને આપણે લખીએ છીએ પરચુરણ ખાતું, દેશી નામા સિસ્ટમ में उसको हम लोग लिखेंगे
दुकान खर्च खातू।
देन श्री वटाव खातू। अभी वैसे तो वटाव मतलब डिस्काउंट, बट वटाव के अंदर डिस्काउंट से भी ज्यादा चीजें आ जाती है, तो वो कौन कौन सी चीजें होती है,
तो डिस्काउंट तो आ ही जाएगा, प्लस इसके अलावा अलाउंस, कमीशन एटसेट्रा,
ये सारी चीजें भी श्री वटाव खाता में જ આવે છે।
जो यहां पर लिखा है देखो, अलाउंस, कमीशन, डिस्काउंट तो आएगा ही आएगा, लॉस ड्यू टू फायर या बेड डेट या एनी अदर लॉस,
वो हम श्री वटाव खाते लिख सकते हैं, ठीक है,
प्लस कोई भी लॉस, एनी लॉस।
देन विगत खातू, विगत मतलब पर्टिकुलर्स, जो हम लोग जर्नल एंट्री लिखते हैं या कोई भी टेबल बनाते हैं तो पर्टिकुलर्स अमाउंट रुपीस, तो पर्टिकुलर्स को यहां पर कहते हैं विगत।
तो पर्टिकुलर વિગત ખાતું मतलब पर्टिकुलर्स, માહિતી જેમાં આપણે લખીએ છીએ તે।
क्लियर। तो कोई भी ट्रांजैक्शन हुआ है तो हम लोग पहले लिखते हैं, फॉर एग्जांपल जर्नल एंट्री है तो कैसे तारीख, विगत, खापा नंबर, उधार रकम, जमा रकम, मतलब date, particulars, LF number, debit amount, credit amount, ये फॉर्मेट हुआ उसका। तो जो हमने बीच में पर्टिकुलर्स लिखा
उसको देसी नामा सिस्टम में कहा जाता है श्री વિગત
खातू।
क्लियर। चलो नेक्स्ट, श्री सह खातू अथवा श्री खातू, श्री सह खातू अथवा श्री
खातू। अभी ये क्या है कि मैंने किसी को पैसा दिया, मैंने इसको पैसा दिया था, यार आज मैंने पाँच सौ रुपये दिए थे, क्या, क्या नाम था वहाँ उसका नाम, ये साला सही समय पे मैं नाम भूल जाता हूँ। अभी मुझे पूछा था किसी ने, मणिलाल कहाँ जा रहे हो, याद है मूवी आवारा पागल दीवाना करके एक मूवी, अक्षय कुमार सुनील शेट्टी, वो परेश रावल, जॉन, जॉनी लीवर, उसमें परेश रावल ये था कि नाम भूल जाता था बार बार। या अभी सूर्यवंशी मूवी देखा हो तो उसमें भी अक्षय कुमार नाम भूल जाता है। अभी सपोज हमने किसी पर्सन के साथ ट्रांजैक्शन किया, हमको पता है ट्रांजैक्शन हुआ है, मैंने इसको 500 रुपए दिए, पर इसका नाम क्या था, वो लड़की का, वो चश्मे पहन के आई थी, ब्लैक ड्रेस पहना था, लंबे बाल थे, भूल गया, अभी क्या करूं। जब जिसका नाम याद नहीं आता है तो वहां पर लिख दो श्री शाह खातू अथवा श्री खाली जगह खातू। देखो
the name of such person is forgotten, हम भूल गए, then the amount received और पेमेंट इज रिकॉर्डेड टू श्री शाह खाते, या ऐसे भी लिख सकते हैं
श्री खाली जगह खाते, मतलब नाम याद नहीं है, जब नाम याद आएगा, हाँ इस लड़की का नाम तो ये था, लिख दो। जब याद आया दो दिन के बाद या फिर से दिखी, सुना मुझे बेटा तारू, हाँ चलो याद आई लगी दी सब। तो ये जब नाम हमने किसी पर्सन के साथ ट्रांजैक्शन किया है, रिसीट या पेमेंट हुआ है, but if we forgot the name of that person, तो ट्रांजैक्शन नहीं लिखेंगे ऐसा नहीं होगा, वहां पर लिख देंगे श्री शाह खाते।
हालांकि ये चीज अलाउड नहीं हो टैक्सेशन के पर्पज से, ऐसा नाम खाली छोड़ दो, इट इज नॉट अलाउड, आपको नाम लिखना पड़ेगा। देन श्री तसलमात खातू, तसलमात खातू, तो ये तसलमात खातू है ना, इट्स लाइक सस्पेंस अकाउंट। ગુજરાતીમાં તમે એને કહેતા હતા ઉપલક ખાતું।
तो जब कोई ट्रांजैक्शन, अभी कोई पर्सन का नाम याद नहीं है तो आपने श्री शाह खातू लिख दिया, बट ये किस चीज का ट्रांजैक्शन हुआ वही याद नहीं है, मैच नहीं हो रहा है अभी, और ये डिफरेंस आ रहा है, तो मैं डिफरेंस का क्या करूं? तो डबल एंट्री सिस्टम में जैसे हम सस्पेंस अकाउंट लिखते थे, DESHI NAMA SYSTEM में वहां पर हम लोग लिख देंगे
तसलमात खातू।
अब पता है हमें सिस्टम के जब सस्पेंस अकाउंट में क्या होता था कि जब बाद में हमको गलती पता चल जाए तो रिवर्स इफेक्ट दे देते थे, एक्चुअल वाला अकाउंट लिख देंगे और सस्पेंस अकाउंट को उल्टा कर देंगे। सपोज डेबिट साइड पर अभी डिफरेंस आया तो मैंने डेबिट साइड पर तसलमात खातू मतलब सस्पेंस अकाउंट करके 500 रुपए लिख दिए। अब मुझे याद आ गया कि हाँ ये 500 रुपए मुझे किसके डेबिट करने थे, तो अजय के डेबिट करने थे, तो अजय का अकाउंट डेबिट कर दूंगा और तसलमात खातू यानी कि सस्पेंस अकाउंट को क्रेडिट कर दूंगा। तो सस्पेंस अकाउंट डेबिट किया था, अभी क्रेडिट कर दिया, डेबिट क्रेडिट कैंसिल, तो वो बंद हो गया और अजय का अकाउंट आ गया।
क्लियर? तो इस तरह से ये अकाउंट क्लोज हो जाता है।
Then the next one is Shri Desawar ખાતું। अभी ये गुजराती में હું મારા દેશમાં જઉં છું, દેશમાં તો છે ભાઈ, देश का मतलब गांव में, मैं मेरे गांव में जा रहा हूं, मतलब जहां पर हम रहते हैं वहां पर जाना। एक्चुअल टेक्निकल टर्म ये है।
अब यहां पर क्या होता है कि whenever any person from the firm, normally वो मुनीम होता है या जो प्यून क्लर्क, पहले मुनीम वर्ड यूज करते थे,
और the owner himself goes to of the station, मतलब बाहर जाता है, ठीक है, हमारे सिटी के बाहर जाता है, फॉर परचेज और सेल ऑफ एनी गुड्स और एनी अदर पर्पस, तो उसको कुछ पैसे देते हैं कि भाई खर्चे के लिए ये लो पाँच सौ रुपये या ये लो आठ सौ रुपये, हजार रुपये देते हैं, क्योंकि आप जा रहे हो तो ट्रांसपोर्टेशन के खर्चे होंगे, वहां पर आप खाओगे तो खाने के पीने के पैसे होंगे, तो उसके लिए श्री देसावर खातू वर्ड यूज होता है। मतलब फॉर एग्जाम्पल हमारे स्टाफ के मैडम है, उनको हमने फॉर एग्जाम्पल अभी हम लोग वडोदरा में को अहमदाबाद जाना है और आपको ये स्टेशनरी बुक्स जो है हमने ऑर्डर की है वो लेके आना है। अभी आप जाओगे यहाँ से ऑफिस के काम के लिए जा रहे हो तो खर्चा होगा, ये लो मैं आपको आठ सौ रुपये दे के रखता हूँ, आपको यहाँ से अहमदाबाद जाना है, वहाँ से रिक्शा करके आप वो जो प्रिंटर है उसकी दुकान पर जाओगे, बुक्स लोगे, बीच में खाना खाओगे, वापस आओगे, वापस आके बस ट्रेन या टैक्सी में बैठोगे, तो ये खर्चा होगा। तो आठ सौ रुपये मैं आपको ये खर्चे के लिए दे रहा हूँ, क्योंकि आप बिजनेस के काम के लिए, चाहे वो गुड्स परचेज या सेल करने या कोई भी बिजनेस के काम के लिए जा रहे हो, तो इसके लिए आठ सौ रुपये आपको दिए। तो आठ सौ रुपये किस चीज के दिए, तो उसके लिए हम वर्ड यूज करेंगे देसावर खातू। क्लियर? देन श्री हत्थू खातू। हत्थू मतलब हैंड। अभी एक्चुअली में ऐसा है कि मुझे अजय को पांच हजार रुपए देने हैं, बट अजय जो है वो रहता है सूरत। अभी मेरे लिए सूरत स्पेशली पांच हजार रुपए देने जाने का टाइम नहीं है, उसका खर्चा करने का टाइम नहीं। अभी तो हालांकि ऑनलाइन प्रोसेस हो सकता है, बट ये हम लोग बहुत पहले की बात कर रहे हैं। तो मेरा एक फ्रेंड है विजय, वो बार बार सूरत टू वडोदरा जाता रहता है क्योंकि उसका काम ही ऐसा है। तो मैं क्या बोल रहा हूँ, विजय तू इस बार सूरत कब जाने वाला है? कल ही जाने वाला हूं मैं। तो यार वो अजय है ना, उसको पांच हजार रुपए देने हैं, तो मैं तुझे दे दूंगा तो तू उसको दे देगा? हाँ दे दूंगा ना, દોસ્ત યાર તુને તારી માટે તો જાન છે પણ તને ક્યાં ભાન છે, લે પાંચસો રૂપિયા પાંચ હજાર રૂપિયા હું આપી દઈશ, બસ આગળ ના બોલશો. હા, બધા સેન્ટેન્સ પૂરું કરતા હોય છે પછી તો જેટલાને ખબર પડે એટલાને ઠીક છે, ના ખબર પડે તો બહુ ડાયા છો તમે. तो यहां पर सपोज ऐसा है कि पांच हजार रुपए मैंने अजय को भिजवाए विजय के हाथों, तो वहां पर वर्ड यूज होता है हत्थू खातू। किसके हाथों से मैंने भिजवाया?
तो देखो, amount is to be paid to the creditor of the business and such amount is sent to him through some other person. मैंने कहा एग्जांपल के तौर पर कि अजय को पैसा देना है और हमने यहां पर किसी और पर्सन के थ्रू भिजवाया जो कि है विजय। अभी एक्चुअली में विजय के साथ तो अपना कोई डीलिंग ही नहीं है,
पैसे तो हमें अजय को ही देने थे, बट विजय के हाथों भिजवाए, तो रेफरेंस
के लिए हम लोग यहां पर लिखेंगे हत्थू खाते instead of debiting it to such creditor account.
मतलब हम लोग क्रेडिटर का Account नहीं लिखेंगे, हत्थू खाते लिख देंगे। और बाद में जब पता चला कि हाँ अजय का फोन आ गया, हाँ भाविन भाई तुम्हें वो पैसा भिजवाया था ना विजय के हाथों, मिल गया है मुझे पैसा, मिल गया है, ठीक है, तो अभी मैं हत्थू खाते क्लोज कर दूंगा और अजय का Account लिख दूंगा। तो ये हत्थू खातू टेम्पररी हुआ कि जब तक मुझे कंफर्मेशन कॉल नहीं आ जाता है तब तक मैं હથ્થુ ખાતે રખूंगा। તો એ પણ આ પણ એક રીતે ટેમ્પરરી Account જ થયું. પણ આ શું છે, આપણે બીજા કોઈકના હાથે પૈસા મોકલાવીએ છીએ ત્યારે यूज થાય। देन श्री ચાંદલા ખાતું, मैरिज में यूज करते हैं। मैरिज में नहीं कहते ચાંદલો લખાવાનો છે। अभी देखो हम लोग बिजनेस कर रहे हैं तो बिजनेस में बहुत सारे लोगों के साथ रिलेशन मेंटेन करने होते हैं, हमारे डेटर्स के साथ, क्रेडिटर्स के साथ, सप्लायर्स के साथ, एम्प्लॉइज के साथ। अभी फॉर एग्जांपल हमारे एम्प्लॉय के घर पे किसी की शादी है तो ऑब्वियस है कि वो इनवाइट करेगा कि सर आप मैरिज में, शादी में जरूर आना, वो मूवी जैसा नहीं है, जेन्युइन शादी है और मैं आईपीएस भी बन चुका हूं अभी तो, तो आप जरूर से आना। अभी मैं शादी में जा रहा जाऊंगा क्योंकि मेरे उसके साथ अच्छे रिलेशन है और वो रिलेशन मुझे मेंटेन करना है, तो ऑब्वियसली ऐसा तो है ना, मैं तो सर हूं, मैं तो खाना खा के चला जाऊंगा, આશીર્વાદ આવું આપીશ ખાલી, कुछ ना कुछ हम गिफ्ट देंगे। ચાલો લખાઈશું, અગિયાર રૂપિયા લખો, इक्यावन रुपया લખો, एक सौ एक रुपया લખો, तो वो चांदला उसको बोलेंगे गिफ्ट। गिफ्ट मतलब चांदला। जो भी हमारे बिजनेस के साथ एसोसिएट लोग हैं, चाहे वो कस्टमर, क्रेडिटर कुछ भी हो, तो उसको जो गिफ्ट देते हैं उसके लिए हम वर्ड यूज करते हैं श्री चांदला खाते। देन श्री सिल्लक વધઘટ ખાતું, ये तो बहुत सिंपल सा है, कॉमन सा है। मतलब हम लोग जो कैश बुक मेंटेन करते हैं, मतलब જે કેશની સિલ્લક હોય એને આપણે કીધું શ્રી પુરાંત બાકી, आगे बढ़ा गया cash balance, cash on hand, वो बुक के हिसाब से, અને આપણા ગલ્લામાં एक्चुअली में રૂપિયા પડ્યા છે। अभी फॉर एग्जांपल मेरे गल्ले में मैंने देखा कि पांच हजार तीन सौ रुपए पड़े हैं, ठीक है, और बुक के अंदर दिख रहा है पांच हजार आठ सौ रुपए, बुक का बैलेंस आया पांच हजार आठ सौ, पर मैंने यहां पर काउंट किए पैसे ड्रॉवर में से तो पांच हजार तीन सौ निकले, तो ये पांच सौ रुपए एक्चुअल बैलेंस कम है। बुक के हिसाब से पांच आठ सौ है, पर मेरे गल्ले में पांच तीन सौ ही पड़े, तो पांच सौ रुपए का डिफरेंस मैं कहां लिखूं, तो उसको हम लिखेंगे श्री સિલ્લક। સિલ્લક मतलब कैश, વધઘટ ખાતું, વધારે પણ આવે ઓછા પણ આવે, ઓછા આવે તો પણ શ્રી સિલ્લક વધઘટ ખાતું, વધારે આવે છે તો પણ શ્રી સિલ્લક વધઘટ ખાતું। देखो if they do not tally closing balance and जो हमारे पास कैश एक्चुअली में पड़ी है वो, वो दोनों में अगर डिफरेंस आ रहा है तो differential amount is recorded to Shri સિલ્લક વધઘટ ખાતે। સિલ્લક मतलब cash, actual cash on hand और बुक के हिसाब से कैश बैलेंस, उसमें जो डिफरेंस आएगा उसको हम लोग बोलेंगे શ્રી સિલ્લક વધઘટ ખાતે। એના પછી છે શ્રી ઉબલેક ખાતું। ઉબલેક प्रोनाउंसिएशन में आपको ध्यान रखना है। Whenever the amount is lent for a few days to a person in the business, it is debited to such persons ઉબલેક ખાતે। मतलब दो तीन दिन के लिए पैसा दिया है, लॉन्ग टर्म की लोन नहीं दिया। हाँ, हम लोग दोस्तों के पास से नहीं कहते हैं कि भाई प्लीज पचास रुपये आपने पॉकेट मनी આવશે ને એટલે તરત જ આપી દઈશ, पक्का ना, दो दिन के बाद दे देगा ना, हाँ पक्का तेरी कसम दो दिन के बाद दे दूंगा, तेरी कसम है मेरी नहीं, तेरी कसम दो दिन के बाद दे दूंगा। तो अब दो दिन के बाद दो तीन दिन में लौटा देने हैं तो वो पैसे को लिखा जाएगा श्री उबलेक खातू।
The ઉબલેક such amount under the such ઉબલેક amount in Rosemaid instead of LF U is written.
वहां पर एल एफ नंबर में हम लोग नहीं लिखेंगे वो पेज नंबर, यू लिख देंगे। मतलब ये उबलेख है, थोड़े टाइम में पैसे वापस आ जाएंगे तो इसको क्लोज कर देना है। मतलब आप अभी Account बनाए, लिखे, फिर उसका लेजर बनाए, फिर लेजर में पोस्टिंग करे, पता ही है दो दिन में तो बंद करना है, तो क्यों मजदूरी बढ़ाओ, तो वहां पर यू लिख दो। यू मीन्स उबलेख,
मतलब यू नहीं, ऐसी साइन,
उसको बोलते हैं उबलेख। तो उसका फिर लेजर पोस्टिंग नहीं करता है।
उसके बाद है ऊपर टपके।
ऊपर टपके मतलब दो तीन दिन की भी बात नहीं है भाई, अभी पैसा देना, मैं शाम को तेरे को पक्का लौटा दूंगा, पक्का, तेरी जान की कसम, अभी तो तेरी कसम भी नहीं, पक्का तेरी वाली की कसम, शाम तक पैसे लौटा दूंगा। तो यहां पर क्या हुआ, एक दिन से भी कम टाइम के लिए
पैसा दिया। Any person is lent an amount for a day और इवन अ शॉर्टर टाइम,
शाम तक, दो घंटे तक, तीन घंटे तक मैं पैसे लौटा दूंगा,
तो उसको यहां पर कहा जाता है ऊपर टपके। उसको હાથ ઉછીની અમાઉન્ટ પણ કહેવાય। ये ગુજરાતી નામ है,
હાથ ઉછીની અમાઉન્ટ मतलब શોર્ટ ટાઈમ માટે પૈસા આપ્યા છે, સાંજે બપોરે પાછા આપી દેશે। તો ઉબલેક અને ऊपर टपके બંનેમાં ડિફરન્સ ખબર પડી। उबलेक दो तीन दिन के लिए पैसा दिया है तो उबलेक खाता, एक दिन से कम टाइम पीरियड के लिए पैसा दिया है तो ऊपर टपके।
समरी नोट में आप ऐसा लिख सकते हो,
मनी lent for two three days उबलेक, मनी लेंट फॉर वन डे और लेस ऊपर टपके। देन कबूलात
अथवा हवालो,
मतलब एक्सेप्टेंस एंड ट्रांसफर। तो यहां पर क्या होता है कि एक पर्सन को पैसे देना है, उसका एक्सेप्टेंस दूसरा कोई कर देता है कि ठीक है मैं पैसा दे दूंगा।
देखो, businessman agree to pay an amount payable to a creditor to another person, this is known as कबूलात और acceptance. And in the same way when the business agree to accept the amount from another person instead of the debtor, it is called कबूलात और एक्सेप्टेंस। अभी ये क्या है कबूलात और हवालो?
मतलब मुझे फॉर एग्जांपल इसको पांच हजार रुपए देने हैं, ठीक है,
मैं इसको पांच हजार रुपए मुझे पे करने हैं क्रेडिटर को, और यहां पर बिजनेस क्या कर रहा है, agree to pay an amount payable to a creditor
to another person. ये बोल रहा है कि मुझे पैसे मत देना, इसको पैसे दे देना। अभी एक्चुअली में मुझे पांच हजार रुपए इसको देना है, बट ऐसा कुछ होगा कि भाई इसको भी आगे पांच हजार रुपए इसको देना है, तो वो बोल रहे कि तुम मुझे दो फिर मैं उसको पैसा दूं, एक काम करना सीधा पांच हजार रुपए उसको दे देना।
तो ये क्या हो गया, एक्सेप्टेंस, કબૂલાત।
मैं કબૂલ કરી લીધું, ઠીક છે, હું આને આપી દઈશ, અને એવું જ મારે લેવાનું છે
તો હું બીજા પાસેથી લઉં. જો accept an amount from another person instead of debtor, it is called
acceptance, કબૂલાત. મારે એક્ઝામ્પલ તરીકે તમારી પાસેથી ફીસ લેવાની છે, પૈસા મારે તમારી પાસેથી લેવાના છે, તમારા પેરેન્ટ્સ આયા મને રૂપિયા આપવા માટે અને મેં સ્વીકારી લીધા, मतलब एक्चुअल डेटर की जगह पर कोई और पर्सन के पास से हम लोग पैसा ले रहे हैं तो उसको हम बोलेंगे कबूलात। कबूल करियो नहीं, कबूल है, कबूल है, कबूल है, एक्सेप्ट। और हमें किसी को पे करना है पर उसके बिहाफ में, उसके कहने के हिसाब से हम किसी और को पैसा पे कर रहे हैं तो उसको बोल रहे हैं एक्सेप्ट, सॉरी हाँ ये एक्सेप्टेंस, यहां पर नहीं, एक्सेप्टेंस नहीं, यहां पर लिखना ट्रांसफर, हवालो।
मेन चीज है कि मेन पर्सन की जगह पर किसी और पर्सन को पैसे हम दे रहे हैं या उसके पास से ले रहे हैं।
देन हस्ते, ये आगे जो आया ना हत्थू जैसा ही है, तो किसके हाथों से ये चीज हुई है। Many time in business the receiver और the payer of the money may not actual creditor और debtor, but may be a clerk और मुनीमजी और other person receives the money. Therefore, the record, for the record purpose, the name of the person through whom the cash is received or paid are also written. For example, name of clerk or accountant or staff member.
अभी आपको समझ में आया, वैसे प्रैक्टिकली ही एग्जांपल देता हूं कि आप सपोज क्लास में फीस पे करने के लिए आए, अभी आपको पैसे फीस मुझे पे करनी है, Sahas Institute को पे करनी है, पर यहां पर तो मैडम बैठे हुए थे, तो आपने मैडम को पैसे दिए, तो यहां पर रिकॉर्डिंग पर्पज से आप लिख दोगे कि भाई मैंने फीस पे की तो सो एंड सो मैडम को ये पैसे दिए थे, मतलब किसके हाथ में गए थे, किसके हस्ते ये पैसे दिए गए हैं, फॉर द रिकॉर्डिंग पर्पज, कि अगर कल को उठ के कोई गड़बड़ी ना हो जाए। और यहाँ पर भी मैडम बैठे, अभी ये मैडम बैठे हैं, शाम को दूसरे मैडम बैठे हो, सुबह तीसरे मैडम बैठे हो, तो किसने ये पैसे लिए, तीनों में मैं नहीं લીધા, આ રૂપિયા મેં નહીં લીધા, કોણે લીધા, તો ખબર કેવી રીતે પડશે? તો રેકોર્ડિંગ પર્પઝ અમે શું કરીએ, ત્યાં જે સ્ટાફ મેમ્બર કે અકાઉન્ટન્ટ છે એનું નામ લખશે, એટલે ખબર પડે કે ભાઈ આ રૂપિયા આની પાસેથી લીધા છે અથવા આના, આની ફીસ આના હસ્તે આવી છે. दैट इज कॉल्ड हस्ते. फॉर एग्जाम्पल इसने फीस पे की है 5000, वो हमारे Account तक पहुंचे, फाइनली वो किसके हस्ते आए, फॉर एग्जाम्पल जिया मैडम के हाथों से, तो हस्ते जिया मैडम, ऐसा।
एंड लास्ट મીતિ, મીતિ मतलब तारीख, डेट, सिंपल।
पर गुजराती में ये तारीख होती है तिथि, नहीं कहता કઈ તિથિ ચાલે છે, એકમ, બીજ, ત્રીજ, ચોથ। डन। तो यहां पर हमारी सारी मेन चीजें कंप्लीट
हो गई। अभी एक और important point for reference purpose as well as important for the exam point of view also, जो चीजें अभी हमने सब कुछ समझ लिया है बस उसी में से लिखना है difference between DESHI NAMA SYSTEM and double entry system.
इससे क्या होगा, हमारा रिवीजन भी हो जाएगा अभी तक जो पढ़ा है वो।
तो देखो सबसे पहला पॉइंट है बुक। तो books are long bound in the middle,
with the string folded and
blank, DESHI NAMA SYSTEM में जो हमने देखा रेड कलर का कवर होता है, थिक कवर होता है, ब्लैंक पेपर होते हैं, व्हाइट स्ट्रिंग से बांधा जाता है,
जबकि इसके बुक क्या होते हैं, normal hard bound horizontal book. Sides देखो उल्टा है, यहां पर लेफ्ट साइड इज कॉल्ड जमा, राइट साइड इज कॉल्ड उधार, जबकि यहां पर क्या था, लेफ्ट साइड को हम कहते हैं डेबिट, राइट साइड को हम लोग कहते हैं
क्रेडिट। ठीक है, ये भी चीज ऑलरेडी आगे
आ चुकी है। इंक, तो हमें पता है कि DESHI NAMA SYSTEM कौन से कलर की पेन से लिखा जाता है, ब्लैक इंक से, जबकि
जो डबल एंट्री सिस्टम होती है वो नॉर्मली रेड इंक से लिखी जाती है, या फिर हम लोग
ब्लू पेन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। देखो यहां पर लिखा ही है blue pen.
Some special figures find out करने के लिए रेड इंक यूज करते हैं, बाकी नॉर्मली ब्लू इंक यूज की जाती है, जबकि DESHI NAMA SYSTEM में हम लोग
ब्लैक इंक यूज करते हैं।
Books of original entry, Rose Made is the book of original entry in which the daily transactions are recorded. मतलब सबसे पहली बुक, प्राइमरी बुक।
अब यहां पर यह भी याद रख सकते हैं कि प्राइमरी बुक क्या है,
रोज मेड। जबकि डबल एंट्री सिस्टम में उस बुक को हम क्या कहते हैं, journal entry. Amount, the amount are generally written in the first fold on both the sides. हमने देखा कि पहले अमाउंट फिर पर्टिकुलर्स, जबकि डबल एंट्री सिस्टम में पहले पर्टिकुलर्स फिर अमाउंट। तो देखो
amount written in first fold, जबकि इसमें क्या लिखा जाता है, लास्ट कॉलम में,
पहले पर्टिकुलर्स बाद में अमाउंट, डबल एंट्री सिस्टम में। DESHI NAMA SYSTEM में पहले अमाउंट
बाद में पर्टिकुलर्स। पोस्टिंग,
तो जर्नल एंट्री जो हम बनाते हैं, मतलब DESHI NAMA SYSTEM में रोज मेड बैठो मेड, उस पर से खाता वही में हम पोस्टिंग करते हैं,
खाता वही, जबकि इसमें हम लोग लेजर बुक कहते हैं।
पोस्टिंग फ्रॉम DESHI NAMA SYSTEM की बात करें तो रोज मेड या बैठो मेड, उसमें से हम पोस्टिंग करेंगे खाता वही में। अगर हम डबल एंट्री सिस्टम की बात करें तो जर्नल या सब्सिडियरी बुक पर से पोस्टिंग होगा
लेजर बुक में।
क्लियर।
कंट्री ऑफ ओरिजिन, तो DESHI NAMA SYSTEM ऑब्वियसली हमारे देश की देसी पैदाइश है तो इंडिया, जबकि ये हमें पता है कि started in European countries. Accounting year ये बहुत सिंपल सा है और याद रखने के लिए इंपॉर्टेंट है। विक्रम संवत, हम लोग विक्रम संवत जो हमने आगे ऑलरेडी डिस्कस कर लिया,
कार्तक सुद एकम
वहां से शुरू करते हैं, और जबकि यहाँ पर हम लोग कौन सा ईयर यूज करते हैं,
एनो डोमिनी एडी।
लाइक
2025 AD, 24 AD, 2026 AD, ईसवीसन, ईसवीसन 2024, 2025, 2026 જે આપણે યુઝ કરીએ છીએ એ ડબલ એન્ટ્રી સિસ્ટમમાં, DESHI NAMA SYSTEMમાં વિક્રમ સંવત यूज થશે.
क्लियर? तो यहाँ पर
हमारा ये पूरा चैप्टर कंप्लीट हुआ। इसको बहुत अच्छे से और ध्यान से आप लोग पढ़ोगे। टॉपिक वाइज सेशंस भी आपको एप्लीकेशन पर मिलेंगे और ये पूरा सुपर सेशन भी उतना ही अच्छे से और डिटेल में समझा है जिससे आपकी सारी की सारी चीज़ें इस सेशन की क्लियर हो जाए। और इसी तरह के और एजुकेशन Commerce स्ट्रीम के कोई भी कोर्स के लिए आप या आपके फ्रेंड्स लेना चाहते हैं तो Sahas Institute के जो अलग-अलग ऑप्शंस है उसका बेनिफिट आप ले सकते हो, साहस में ज्वाइन कर सकते हो और अपना नॉलेज और रिजल्ट दोनों ही बढ़ा सकते हो। गॉड ब्लेस यू ऑल। जय हिंद।